हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज के इस वीडियो में हम UP AYUSH काउंसिलिंग के जो डॉक्यूमेंट वेरीफाई प्रोसेस है उसको बारे में बताने वाले हैं। जिन स्टूडेंट का डॉक्यूमेंट रिजेक्ट हो गया उसके लिए आपको क्या करना है उनके लिए बताने वाले हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको UP AYUSH काउंसिलिंग के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है, जहाँ पे टाइप करेंगे UP AYUSH काउंसिलिंग। जैसे ही सर्च करेंगे, आपको स्क्रॉल करेंगे तो सबसे पहले एक लिंक आएगा, उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही एक ऑप्शन आएगा रजिस्टर यूज़र लॉगिन, उस पर आप क्लिक करेंगे। री अपलोड डॉक्यूमेंट यूजी, उस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे अगला पेज खुलेगा जिसमें आप अपना सारा डिटेल फिल करेंगे, जैसे यूजी आयुष काउंसलिंग, उसके बाद रोल नंबर फिल करेंगे यहाँ पे, उसके बाद नीट एप्लीकेशन नंबर उसके नीचे फिल करेंगे, उसके बाद ये कैप्चा फिल करेंगे, कैप्चा जैसा ही लिखा है वैसे ही फिल करेंगे। उसके बाद लॉगिन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होगा जिसमें आप व्यू अपलोड डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे। जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड किए वो सब देख सकते हैं आप यहाँ पे। व्यू अपलोड डॉक्यूमेंट पर क्लिक करते ही आपको एक नया पेज खुलेगा जिसमें आप, आप अपना सारा डॉक्यूमेंट देख सकते हैं जो भी वेरीफाई हुआ, और जो डॉक्यूमेंट वेरीफाई नहीं हुआ उसको आप दोबारा अपलोड करेंगे, नहीं तो आपका वेरीफाई नहीं हो पाएगा और आप फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। इसलिए जितने भी डॉक्यूमेंट है दोबारा अपलोड करना होगा आपको, अगर वेरीफाई नहीं हुआ तो। इसके लिए आपको दोबारा होम पेज पर जाना होगा। जैसे ही होम पेज पर पहुँचेंगे अपलोड डॉक्यूमेंट का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक करेंगे। अपलोड डॉक्यूमेंट पे क्लिक करते ही सारा डॉक्यूमेंट दोबारा अपलोड करने का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे अपना सारा डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं, जो भी आपका वेरीफाई नहीं हुआ उस सारे डॉक्यूमेंट को दोबारा अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पे देख लीजिए जो भी डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है वो सारा यहाँ पे अपलोड कर देंगे। और जो भी डॉक्यूमेंट का फॉर्मेट दिया हुआ है इसी साइज़ में आपको अपलोड करना है दोबारा। अगर इसी साइज़ में अपलोड नहीं करते हैं तो आपका दोबारा पेंडिंग हो जाएगा और फेल्ड हो जाएगा और फर्स्ट राउंड में आप, आप अपीयर नहीं हो पाएंगे। तो इसलिए इसी फॉर्मेट में आपको अपलोड करना है। और अगर डॉक्यूमेंट अपलोड करने में कोई दिक्कत आ रही है तो आप हमसे पेड काउंसलिंग करवा सकते हैं। हमारा चार्ज ओनली पाँच सौ रुपये रहेगा। तो गाइज़ आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे, क्योंकि हम आयुष काउंसलिंग से रिलेटेड समय समय पे वीडियो लाते रहते हैं। तो thank you guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।